नमस्कार, Corporate Central में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर। इस शो में हम आपको Corporate जगत की दिन भर की बड़ी खबरों के बारे में बताते हैं। इसके अलावा कुछ दमदार स्टॉक्स पर भी फोकस होता है, उसकी वजह भी आपको बताते हैं और शो के आखिर में आपको बताते हैं उन ट्रिगर्स के बारे में जिस पर बाजार की खास तौर पर नजर रहती है। तो चलिए Corporate से जुड़ी बड़ी खबरों के साथ आज की Corporate Central की शुरुआत करते हैं। पहली खबर, HDFC limited और HDFC bank की Merger प्रक्रिया पूरी होने के बाद अब एक और निजी बैंक ने Merger की तैयारी शुरू कर दी है। जी हां, IDFC First Bank के बोर्ड ने सोमवार 3 जुलाई को हुई बोर्ड बैठक में आईडीएफसी फाइनेंशियल होल्डिंग और IDFC Ltd के बैंक के साथ Merger को मंजूरी दे दी है। ये प्रक्रिया दो चरणों में पूरी होगी। पहले आईडीएफसी फाइनेंशियल होल्डिंग का IDFC Ltd के साथ विलय होगा और दूसरे चरण में विलय के बाद बनी कंपनी IDFC Ltd का IDFC First Bank के साथ Merger होगा। इस Merger के लिए banking regulator RBI, market regulator SEBI के अलावा दोनों कंपनियों के शेयरधारकों, सीसीआई, NCLT, स्टॉक एक्सचेंजों के साथ साथ अन्य नियामक मंजूरियां भी लेनी होंगी। इस Merger के तहत IDFC Ltd के शेयरधारकों को हर 100 शेयरों के बदले में IDFC First Bank के 155 शेयर मिलेंगे। आपको बता दें कि IDFC Ltd के पास आईडीएफसी फाइनेंशियल होल्डिंग के जरिए IDFC First Bank की करीब 40% हिस्सेदारी है, जबकि IDFC Ltd का 100% हिस्सा पब्लिक के पास है। दूसरी खबर, गो फर्स्ट के सामने एक नई मुसीबत खड़ी हो गई है। ताज़ा मामला यह है कि सिंगापुर आर्बिट्रेशन कोर्ट से इस महीने के अंत में फैसला आने वाला है और अगर यह फैसला कंपनी के खिलाफ आता है तो उसके लिए अपने ऑपरेशंस को दोबारा शुरू करना मुश्किल हो जाएगा। दरअसल कोर्ट अगर कंपनी को राहत नहीं देती है तो engine supplier company Pratt and Whitney यानी पी एंड डब्ल्यू को खराब इंजन बदलने के लिए कह देती है तो गो फर्स्ट के लिए उड़ान भरना संभव नहीं होगा और इससे कंपनी की रिवाइवल प्लान की पूरी प्रक्रिया खतरे में पड़ सकती है। आपको बता दें कि सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट ने पीएनडब्ल्यू को दिसंबर 2023 तक करीब 20 विमान डिस्पैच करने का निर्देश दिया था, पर गो फर्स्ट की ओर से पेमेंट ना होने और ग्लोबल सप्लाई चेन शॉर्टेज के मद्देनजर पीएनडब्ल्यू ने इस फैसले को चुनौती दी थी। साथ ही इस कंपनी ने अपनी उड़ानें 10 जुलाई तक रद्द कर दी हैं और ये तेरहवीं बार है जब कंपनी ने अपनी उड़ानों को फिर से रद्द कर दिया है। तीसरी खबर, मार्केट कैप के हिसाब से देश की सबसे बड़ी कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज की टेलीकॉम कारोबार से जुड़ी सहयोगी कंपनी रिलायंस Jio ने भारत को 2G मुक्त बनाने के लिए सोमवार 4 जुलाई को अपना internet enabled Jio Bharat phone launch कर दिया है। इस फोन की कीमत मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये तय की गई है। गौरतलब है कि इस नई डिवाइस में Jio सिनेमा और Jio सावन के साथ OTT सर्विस भी मिलेगी। इसके अलावा इसमें हाई डेफिनेशन कॉलिंग, कैमरा और Jio पे सर्विसेज जैसी भी सुविधाएं मौजूद हैं और इस तरह ये देश का सबसे सस्ता स्मार्टफोन है। रिलायंस रिटेल के अलावा अन्य फोन ब्रांड्स भी Jio भारत प्लेटफॉर्म का उपयोग कर Jio भारत फोन बनाएंगी। इसकी शुरुआत कार्बन से होगी। पहले 10 लाख Jio भारत फोन का बीटा ट्रायल सात जुलाई से शुरू होगा। Jio ने 25 करोड़ फीचर फोन यूजर्स को लक्ष्य कर Jio भारत फोन लॉन्च किया है, जो इंटरनेट इनेबल्ड एक बेसिक फोन होगा। पर इस कदम को भारती Airtel और वोडाफोन आइडिया के लिए एक बड़ी चिंता के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि Jio भारत का शुरुआती रिचार्ज एक सौ तेईस रुपये का होगा, जो कि भारती और वोडाफोन आइडिया से इकतीस फीसदी सस्ता होगा, क्योंकि भारती और वोडाफोन आइडिया ने अपने एंट्री लेवल प्लान की कीमत निन्यानवे रुपये से बढ़ाकर एक सौ उनासी रुपये प्रति महीना कर दी है। चौथी खबर, सरकारी कंपनियों के विनिवेश को लेकर सरकार कई तरह की कोशिशें कर रही है, पर पर इनमें से ज्यादातर कोशिशें असफल ही हो रही हैं। अब इस कड़ी में ताज़ा मामला सामने आया है हेलीकॉप्टर कंपनी Pawan Hans का। जी हां, सरकार ने Pawan Hans को बेचने के लिए तीसरी बार कोशिश की थी। नीलामी प्रक्रिया भी सफल हो गई थी, लेकिन नीलामी जीतने वाली कंपनी को अनफिट पाने के बाद सरकार Pawan Hans की स्ट्रेटेजिक विनिवेश की प्रक्रिया से फिर पीछे हट गई है। आपको बता दें कि star nine mobility private limited ने सफल बोली लगाई थी, पर अटके हुए कानूनी मामलों के चलते इस कंपनी को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। Pawan Hans एक जॉइंट वेंचर कंपनी है जिसमें सरकार की इक्यावन फीसदी और तेल गैस उत्पादक कंपनी ओएनजीसी की उनचास फीसदी हिस्सेदारी है। पांचवी खबर, listed company L&T finance holdings की सब्सिडरी कंपनी L&T फाइनेंस ने अपने रियल एस्टेट लोन से जुड़े दिक्कत वाले पोर्टफोलियो को एक हज़ार पचहत्तर करोड़ रुपए की रकम में बेच दिया है। ये पोर्टफोलियो कोटक महिंद्रा बैंक के समर्थन वाली फिनिक्स एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी या Phoenix ARC को ऑक्शन यानी नीलामी के जरिए बेचा गया है। आपको बता दें कि L&T फाइनेंस के दिक्कत वाले इस पोर्टफोलियो में छह रियल एस्टेट खाते थे जिनकी कुल वैल्यू 1800 करोड़ रुपए की थी, यानी कि L&T फाइनेंस के लोन्स की 60 फीसदी रिकवरी हुई है। इस कंपनी की वेबसाइट के मुताबिक पिछले महीने की शुरुआत में इस कंपनी ने कुल 3022 करोड़ रुपए के कुल 10 खातों के लिए ऑफर मंगवाए थे। छठी खबर, देश के पांचवें सबसे बड़े निजी बैंक IndusInd Bank की promoter company IndusInd international holdings limited यानी IIHL डेढ़ अरब डॉलर या करीब 12,300 करोड़ रुपए की रकम जुटाने जा रही है। IIHL की ओर से जुटाई जा रही इस रकम का इस्तेमाल स्ट्रेटेजिक ग्लोबल विस्तार पर होगा। दरअसल इस कंपनी की इस रकम से दो उद्देश्य हासिल करने की योजना है। इनमें से एक तो Reliance Capital की खरीद शामिल है, जिसके लिए कंपनी ने 9,661 करोड़ रुपए की सफल बोली लगाई थी, और दूसरा ये कंपनी IndusInd Bank में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाकर छब्बीस फीसदी करना चाहती है, जो फिलहाल पंद्रह फीसदी पर है। आपको बता दें कि नवंबर 2021 में बैंकिंग रेगुलेटर आरबीआई ने प्रमोटर्स को इस बैंक में हिस्सा बढ़ाकर छब्बीस फीसदी करने की मंजूरी दी थी। सातवीं खबर, एडटेक कंपनी Byju's को लेकर दो अपडेट आए हैं। पहला ये कि प्रमोटर्स ने 2015 के बाद से 40 सेकेंडरी ट्रांजैक्शंस के जरिए 40.85 करोड़ डॉलर के शेयर बेचे हैं। 2016 के बाद से इस कंपनी में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी में धीरे धीरे ही सही पर लगातार कमी हो रही है। 2015-16 के बाद से कंपनी में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इकहत्तर पॉइंट छह फीसदी से घटकर इक्कीस पॉइंट दो फीसदी पर आ गई है। इसके अलावा दूसरी खबर यह है कि ऐसी संभावना जताई जा रही है कि Byju's बॉलीवुड एक्टर Shah Rukh Khan के साथ अपने एंडोर्समेंट कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू नहीं करेगी। Byju's के साथ Shah Rukh Khan का एंडोर्समेंट कॉन्ट्रैक्ट सितंबर में खत्म होने जा रहा है। 2017 में कंपनी ने करीब 4 करोड़ रुपए के सालाना पेमेंट पर Shah Rukh Khan को अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया था। हालाँकि Byju's के साथ साथ Shah Rukh Khan को भी कई बार टीचिंग स्टैंडर्ड्स और झूठे एड्स के लिए Social Media पर आलोचनाओं का सामना करना पड़ा है। इस वजह से किंग खान की टीम भी Byju's के साथ अपने करार को आगे नहीं ले जाने के पक्ष में हो सकती है। चलिए, तो ये था Corporate से जुड़ा दिन भर का पूरा अपडेट। अब बात करते हैं मार्केट्स की, जहां पे रिकॉर्ड हाइज देखने को मिल रहे हैं। कुछ ऐसे शेयरों पर फोकस करते हैं जिनमें दमदार एक्शन देखने को मिला और उसके पीछे की वजह भी समझते हैं। पहली खबर, फ्रोजन मीट और बफेलो मीट से जुड़े उत्पादों के एक्सपोर्ट से जुड़ी कंपनी HMA Agro Industries के IPO की मंगलवार 4 जुलाई को शेयर बाजार में Listing हुई और Listing मिली जुली रही है। पाँच सौ पिचासी रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले शेयर बीएसई पर छह सौ पंद्रह रुपए पर खुला, यानी कि पांच फीसदी से ज्यादा के प्रीमियम पर Listing हुई। दिन के दौरान शेयर ने छह सौ सत्तर रुपए पैंतालीस पैसे की ऊंचाई को भी छुआ, यानी कि शेयर इशू प्राइस के मुकाबले साढ़े चौदह फीसदी तक एक समय उछल गया था। पर क्लोजिंग पांच सौ चौरासी रुपए पचहत्तर पैसे पर हुई, जो कि पांच सौ पिचासी रुपए के इशू प्राइस के नीचे है। दरअसल इस इशू को खास अच्छा रिस्पांस नहीं मिला था। ये इशू कुल एक पॉइंट छह दो गुना ही सब्सक्राइब हुआ था। पर एनालिस्ट का मानना है कि इस शेयर को बेचने का फैसला लेने से पहले कम से कम दो से तीन तिमाही तक होल्ड करना चाहिए, ताकि इसके वित्तीय नतीजों और ग्रोथ के बारे में सही अंदाजा लग सके। इस कंपनी के फंडामेंटल्स मजबूत हैं और नीश बिजनेस मॉडल है, यानी बाकी कंपनियों से काफी अलग बिजनेस मॉडल है। कंपनी के आय का करीब नब्बे फीसदी हिस्सा एक्सपोर्ट के जरिए आता है। दूसरी खबर, Bajaj Finance के शेयर में मंगलवार चार जुलाई को आठ फीसदी तक की बढ़त देखने को मिली। शेयर ने इंटरडे में सात हजार नौ सौ बीस रुपए का हाई टच किया था, जो कि शेयर का रिकॉर्ड उच्चतम स्तर है और क्लोजिंग भी करीब साढ़े सात फीसदी की मजबूती के साथ देखने को मिली। हालांकि पिछले एक महीने में शेयर करीब बीस फीसदी उछल चुका है, पर मंगलवार को तेजी के पीछे वजह है वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस की पहली तिमाही यानी जून तिमाही के कारोबारी अपडेट्स। पहली तिमाही में कंपनी की ओर से दिए गए नए लोन्स की संख्या में साल दर साल चौंतीस फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिली है। पिछले साल की समान अवधि में चौहत्तर पॉइंट दो लाख के मुकाबले नए लोन्स की संख्या बढ़कर निन्यानवे पॉइंट चार लाख पर पहुंच गई है। इस दौरान कंपनी के एसेट्स अंडर मैनेजमेंट यानी एयूएम भी बत्तीस फीसदी बढ़कर दो लाख सत्तर हजार करोड़ रुपए पर रहे हैं। जून दो हज़ार तेईस के अंत तक कंपनी की डिपॉजिट बुक चौंतीस हजार एक सौ दो करोड़ रुपए से बढ़कर उनचास हजार नौ सौ करोड़ रुपए पर पहुंच गई है, जो कि साल दर साल छियालीस फीसदी की वृद्धि है। दूसरी तिमाही के नतीजों पर विचार करने के लिए बोर्ड की छब्बीस जुलाई को बोर्ड बैठक होने वाली है। कंपनी की ओर से जारी बिजनेस अपडेट्स के बाद मॉर्गन स्टैनली ने शेयर पर ओवरवेट रेटिंग बरकरार रखी है और लक्ष्य नौ हज़ार दो सौ।
पचास रुपए पर निर्धारित किया है। तीसरी खबर, रॉयल एनफील्ड ब्रांड के तहत टू व्हीलर बनाने वाली कंपनी Eicher Motors के शेयर में मंगलवार को छह फ़ीसदी से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली। दिन के दौरान शेयर ने तीन हजार तीन सौ सतासी रुपये पांच पैसे का इंटरडे लो टच किया था और छह फीसदी से ज्यादा की गिरावट के साथ ही क्लोजिंग देखने को मिली है। वैसे इस कंपनी को लेकर कोई खराब खबर तो नहीं आई है, पर शेयर में इतनी बड़ी गिरावट के पीछे वजह इसकी प्रतिद्वंदी कंपनी Hero MotoCorp से जुड़ी हुई है। दरअसल Hero MotoCorp ने Harley-Davidson के साथ मिलकर भारत में X440 नाम की मोटरसाइकिल लॉन्च की है। 440 सीसी की इस मोटरसाइकिल की एक्स शोरूम कीमत दो लाख उनतीस हजार रुपए तय की गई है। आपको बता दें कि स्ट्रीट 750 के बाद ये Harley-Davidson की सबसे छोटी और सबसे सस्ती मोटरसाइकिल है जो कि भारत में लॉन्च की गई है। अब Eicher Motors के लिए दिक्कत की बात यह है कि X440 का मुकाबला रॉयल एनफील्ड की लॉन्च की गई हंटर 450 के साथ होगा। इस लॉन्च के चलते Hero Moto में पौने पाँच फीसदी की बढ़त देखने को मिली और दिन के दौरान शेयर ने तीन हजार उनचालीस रुपये नब्बे पैसे का 52 वीक हाई भी टच किया था। चौथी खबर, स्मार्ट मीटर्स बनाने वाली कंपनी Genus Power के शेयर में मंगलवार 4 जुलाई को 16 फीसदी तक का बड़ा उछाल देखने को मिला। शेयर ने इंटरडे में एक सौ उनचास रुपये सत्तर पैसे का हाई छुआ, जो कि शेयर का रिकॉर्ड उच्चतम स्तर है और क्लोजिंग भी करीब 9 फीसदी की मजबूती के साथ देखने को मिली। Genus Power को एक बड़ा ऑर्डर हाथ लगा, जिस वजह से शेयर में एक्शन देखने को मिला। इस ऑर्डर की वैल्यू 2208 करोड़ रुपए के आसपास की है। ये order advance metering infrastructure service provider यानी AMISFP के लिए मिला है। इस ऑर्डर में AMI system की डिजाइनिंग के साथ साथ सप्लाई, इंस्टॉलेशन और 27.69 lakh smart prepaid meters, feeder meter की कमीशनिंग और DT meter level energy accounting शामिल है। इस कंपनी के जयपुर, हरिद्वार और गुवाहाटी में 1 करोड़ मीटर से ज़्यादा की मैन्युफैक्चरिंग क्षमता वाले प्लांट्स हैं। नए ऑर्डर से कंपनी की रेवेन्यू विजिबिलिटी में आने वाले कुछ सालों के लिए सुधार देखने को मिलेगा, क्योंकि वित्त वर्ष 2023 में कंपनी की सालाना आय करीब 800 करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिली थी। तो इसी के साथ Corporate Central के आज के एपिसोड में बस इतना ही। वक्त है आपसे विदा लेने का, लेकिन इससे पहले कि हम शो को खत्म करें, चलते चलते आपको बताते हैं कि बुधवार के बाजार पर कौन से ऐसे अहम इवेंट्स हैं और ऐसे ट्रिगर्स हैं जो कि खास तौर पर असर डाल सकते हैं। सबसे पहले तो 4 जुलाई की बात करें तो स्वतंत्रता दिवस के मौके पर यूएस के बाजार बंद हैं, तो उसका जो इम्पैक्ट है कोई खास नेगेटिव या पॉजिटिव संकेत ग्लोबल मार्केट्स के लिए नहीं आते हुए दिखेंगे। 5 जुलाई की जहां तक बात है तो पहले IPO मार्केट की बात कर लेते हैं। सेंको गोल्ड जिसका IPO खुला हुआ है उसका दूसरा दिन है। पहले दिन की बात करें तो अच्छा रिस्पांस देखने को मिला है, करीब 70% के आसपास के जो सब्सक्रिप्शन के लेवल्स हैं वो स्टॉक में देखने को मिले हैं। इस IPO में 301 रुपए से लेकर 370 रुपए इसका इशू प्राइस है और ये 6 जुलाई को बंद होगा। साथ ही 5 जुलाई IPO मार्केट के लिहाज से इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जिन भी निवेशकों ने आइडिया फोर्ज और साइंट डीएलएम इनके IPO में आवेदन दे रखा है उनको पता चल जाएगा कि क्या उनको शेयर मिलने वाले या नहीं मिलने वाले, क्योंकि इन दोनों आईपीओस में जो अलॉटमेंट है वो 5 जुलाई को ही होने वाला है। हटसन एग्रो इसकी बोर्ड बैठक होने वाली है जिसमें विंड मिल डिवीजन के सभी एसेट्स को स्लम्प सेल के जरिए बेचने के ऊपर विचार किया जाएगा। सोलारा एक्टिव फार्मा, इनकी बोर्ड बैठक होने वाली है जिसमें पूंजी जुटाने के ऊपर विचार होगा और खास तौर पे जो राइट्स इशू है उसके ऊपर बोर्ड का फोकस रहने वाला है। हेमिस्फेयर प्रॉपर्टीज, इनकी भी बोर्ड बैठक होने वाली है। इनके पास पुणे में जमीन है, उसको लेकर कुछ स्टेक होल्डर्स के साथ इनकी बैठक होने वाली है। वहां से क्या फैसले आता है ये देखना काफी इंपॉर्टेंट होगा। उदयपुर सीमेंट, इसका जो राइट्स इशू खुला हुआ है उसका आखिरी दिन है पांच जुलाई को, अठारह रुपये प्रति शेयर इसका प्राइस था, तो उदयपुर सीमेंट के लिए भी पांच जुलाई का दिन काफी अहम रहने वाला है। साथ ही मारुति सुजुकी, इनकी एमपीवी है इन्विक्टो, उसका लॉन्च भी पाँच जुलाई के लिए निर्धारित है, तो उसके बाद कैसे अपडेट्स देखने को मिलते हैं। और एक और ऑटो कंपनी है बजाज ऑटो, इनकी दो बाइक्स हैं जो कि लॉन्च होने वाली हैं। एक तो है ट्रायम्फ स्पीड 400 और दूसरा है स्क्रैम्बलर 400X। ये दोनों बाइक्स लॉन्च होती हुई नजर आएंगी। उसका इंपैक्ट बजाज ऑटो और बाकी टू व्हीलर स्टॉक्स पर कैसा होता है ये देखना काफी इंपॉर्टेंट होगा। और एम्फेसिस के स्टॉक में एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा। पचास रुपए प्रति शेयर के फाइनल डिविडेंड की इन्होंने घोषणा की थी जिसकी एक्स डेट है, तो शेयर में उसका एडजस्टमेंट भाव में देखने को मिलेगा। भंसाली इंजीनियरिंग, इन्होंने वन इस टू टू के बोनस इशू की घोषणा की थी, इसकी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट दोनों है, यानी कि जो बोनस इशू का एडजस्टमेंट है, भाव में जो एडजस्टमेंट है वो पांच जुलाई के दिन में ही देखने को मिलेगा। ग्लोबल ट्रिगर्स की जहां तक बात है तो फेड की जो हाल में बैठक हुई थी जिसमें दस बार से लगातार ब्याज दरें बढ़ाने के बाद एक पॉज लिया गया था, एक ठहराव लिया गया था, ब्याज दरें नहीं बढ़ाई गई थी, उस बैठक का ब्यौरा जारी होने वाला है। क्या कहा गया है फेड के अधिकारियों की ओर से, इस पर ग्लोबल मार्केट्स की नजर रहने वाली है। तो Corporate Central के आज के एपिसोड में बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा होगा और इससे आपको Corporate जगत के साथ साथ कुछ दमदार एक्शन वाले शेयरों के बारे में भी पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो आपसे फिर से पाँच जुलाई को मुलाकात होगी नई खबरों के साथ, नए Corporate डेवलपमेंट्स के साथ। तब तक आप बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार, शुभ रात्रि।